सो hello guys, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज के is video में बताने वाला हूं कि कैसे आप photo के किसी Object को remove कर सकते हो। Photo में कोई ऐसा वस्तु है जिसको आप रखना नहीं चाहते हो, जिसको आप हटाना चाहते हो, तो कैसे हटा सकते हो। Poco x3 device में गाइस ये फीचर है जिससे आप photo के किसी Object को आसानी से remove कर सकते हो। आपका यदि poco x3 device नहीं है, कोई अदर्स डिवाइस है, तो सबसे पहले आपको is video को देख लेना है कि वह फीचर कहाँ पर है। उसके बाद आपको अपने मोबाइल में भी चेक करना है कि ये फीचर है या नहीं। आपके मोबाइल में यदि ये फीचर आपको देखने को मिलता है तो गाइस हमारे is video के नीचे आपको एक कमेंट कर देना है कि मेरे मोबाइल में भी ये फीचर है, और आपका जो डिवाइस है, आप कौन सा मोबाइल you, use करते हो उसे आपको लिख देना है। तो चलिए गाइज मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप poco x3 device में photo के photo के किसी Object को कैसे remove कर सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले आपको गैलरी को ओपन कर लेना है। गैलरी को सबसे पहले आपको ओपन कर लेना है और गैलरी को ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पर किसी एक photo को ओपन कर लेना है जिसमें कुछ ऑब्जेक्ट्स है जिसको आप remove करना चाहते हो। तो मैं यहाँ से इस photo को ओपन कर लिया हूँ। Photo को ओपन कर लेने के बाद गाइज यहाँ पर आपको एक एडिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपली से आपको इस एडिट के ऊपर क्लिक करना है। एडिट के ऊपर क्लिक करने के बाद गाइज आप यहाँ से अपने photo को एडिट कर सकते हो। काफ़ी सारा फिल्टर्स, क्रॉप, ये सब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो गाइज आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर इधर की ओर आना है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इरेज का ऑप्शन। तो आपको सिंपली से इरेज के ऊपर क्लिक करना है। इरेज के ऊपर क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पर एक Object देखने को मिलेगा photo में। ये बोट का Object मैं हटाना चाहता हूँ तो कैसे हटा सकता हूँ? तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो photo है इसको थोड़ा सा इस तरह से आपको जूम कर लेना है, photo को जूम कर लेना है गाइज। उसके बाद ये जो ऑप्शन है गाइज आपको इस तरह से इसके ऊपर इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है गाइज, इस राइट के ऊपर क्लिक कर देना है। और राइट के ऊपर क्लिक करने के बाद ये इस तरह से photo में जो Object है इस तरह से आप हटा सकते हो अपने poco x3 device में। तो गाइज आपका कोई अदर डिवाइस है तो उसमें आपको चेक कर लेना है कि ये फीचर है या नहीं। और ये फीचर यदि आपके डिवाइस में मिलता है तो गाइज कमेंट करके ज़रूर से बताइए कि आपके डिवाइस में भी ये फीचर है और कौन सा डिवाइस है आपका, वह भी हमें कमेंट करके ज़रूर से बता दीजिए।
तो उसके बाद आप यहाँ से क्या कर, उसके बाद गाइज आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। सेव के ऊपर क्लिक करने के बाद ये फ़ोटो इस तरह से सेव हो जाएगा और यहाँ पर जो बोर्ड का Object था वह हट चुका है। तो इस तरह से आप photo में किसी Object को remove कर सकते हो। आशा करता हूँ गाइज ये video आपको अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा। is video को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ is video को शेयर कर देना ताकि वह भी जान सके इस ट्रिक के बारे में। तो चलिए गाइज is video को मैं यहीं पर ख़त्म करता हूँ।